नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
आपकी Sarkar aapke dwar का दूसरा चरण आज से शुरू। आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार अभियान का दूसरा चरण एक नवंबर से शुरू हो गया है। बता दें, इस दिन राज्य के अलग अलग जिलों में एक सौ उनासी कैंप लगाए जाएंगे। हालांकि दो नवंबर से सीएम Hemant सोरेन क्रमवार तरीके से विभिन्न जिलों में निकलेंगे। दो नवंबर को वह साहेबगंज में लगे कैंप में शामिल होंगे। इसके बाद अलग अलग जिलों में अलग अलग दिन शामिल होंगे। ज्ञात हो कि राज्य सरकार द्वारा 12 से 22 अक्टूबर तक पहला चरण संपन्न कराया गया था। पहले चरण में कुल बीस लाख पंचानवे हज़ार आठ सौ इकतीस आवेदन लिए गए, जिसमें चौदह लाख नवासी हज़ार आठ सौ तिहत्तर आवेदनों का निष्पादन हो गया है। अब छः लाख पाँच हज़ार नौ सौ अंठावन आवेदन लंबित है। इस दौरान राज्य में छब्बीस सौ उनहत्तर कैंप आयोजित किए गए हैं। Jharkhand की राजधानी Ranchi समेत सभी जिलों में ठंड की आहट शुरू हो गई है। राज्य के तापमान में लगातार गिरावट हो रही है। मौसम विभाग की माने तो राजधानी और आसपास के इलाकों में पाँच नवंबर तक आसमान साफ रहेगा। वहीं सुबह में कहीं कहीं कोहरा हो सकता है। मौसम शुष्क रहेगा। अधिकतम और न्यूनतम तापमान में विशेष बदलाव की उम्मीद नहीं है। अधिकतम तापमान 26 से 27 तथा न्यूनतम तापमान 15 से 16 डिग्री सेल्सियस के बीच ही रह सकता है। बता दें, पिछले आठ दिनों में सबसे अधिक पारा उनतीस अक्टूबर को गिरा था। इस दिन पारा सामान्य से करीब तीन डिग्री सेल्सियस नीचे 14.4 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच गया था। अभी चार दिनों से न्यूनतम तापमान 15 डिग्री सेल्सियस के आसपास ही चल रहा है। कोल इंडिया मना रहा स्थापना दिवस। आज कोल इंडिया अपना स्थापना दिवस मना रहा है। राष्ट्रीयकरण से पूर्व जहां कोल इंडिया में 70 मिलियन टन कोयले का उत्पादन होता था, वह वर्तमान में बढ़कर 720 मिलियन टन हो गया है। इसमें आधा से ज़्यादा उत्पादन आउटसोर्स से किया जा रहा है। आगामी 2025 तक कोल इंडिया का उत्पादन लक्ष्य एक बिलियन टन रखा गया है। पब्लिक सेक्टर के क्षेत्र में आज कोल इंडिया पूरे विश्व में सबसे ज़्यादा कोयला उत्पादन करने वाली कंपनी बन गई है। बता दें, पूरे देश में अपने उत्पादन का इक्यासी फीसदी योगदान ऊर्जा के क्षेत्र में दे रहा है। कोल इंडिया में भारत सरकार का नब्बे फीसदी शेयर है तथा यह कंपनी कोयला मंत्रालय भारत सरकार से ऑपरेट होता है। Jharkhand का विकास हुआ लेकिन आर्थिक पैमाने पर अब भी पिछड़ा। Jharkhand गठन के वक्त 2000 में आर्थिक दृष्टिकोण से Jharkhand की गिनती गरीब और न्यूनतम आमदनी वाले राज्यों में होती थी। अब इक्कीस साल बाद भी राज्य की गिनती इसी श्रेणी के राज्यों में होती है। हालांकि इस अवधि में राज्य में कई क्षेत्रों में प्रगति हुई है। प्रगति की इस दौड़ में हर व्यक्ति पर कर्ज का बोझ बढ़ता गया है। राज्य में प्रगति की रफ्तार इतनी तेज नहीं रही कि हम आर्थिक पैमाने के राष्ट्रीय औसत तक पहुंच सके।
राज्य को विकास के औसत राष्ट्रीय स्तर पर पहुंचाने में एक दशक से भी ज़्यादा समय लगने का अनुमान है। बता दें, Jharkhand गठन के समय Jharkhand की गिनती बीमारू राज्य के रूप में होती थी। वर्ष 2000 से 2001 में भी राज्य की गिनती गरीब और न्यूनतम आमदनी वाले राज्यों में होती थी। सरकारी आंकड़ों के अनुसार वित्तीय वर्ष 2000-2001 में देश की कुल आमदनी में राज्य का हिस्सा सिर्फ 1.52 ही था। Jharkhand में बिजली संकट गहराया। Jharkhand में बिजली की कटौती लगातार जारी है और राज्य के ग्रामीण इलाकों की स्थिति तो ज़्यादा खराब है। इसकी बड़ी वजह सेंट्रल पूल से कम बिजली मिलना है। आपको बता दें कि जेबीवीएनएल का केंद्र सरकार पास बकाया है। इस वजह से केंद्रीय ऊर्जा मंत्रालय ने जेबीवीएनएल को पीक आवर में अतिरिक्त बिजली खरीदने से रोक लगा दी है। आधुनिक पावर से भी आपूर्ति रुकी हुई है। ऐसे में राज्य में लगातार 350 मेगावाट बिजली की कमी रह रही है। इस स्थिति में 15 दिनों से लगातार लोड शेडिंग जारी है। हालत यह है कि पीक आवर में भी ग्रिडों को लगातार बिजली की लगभग आधी आपूर्ति हो रही है। राजधानी में अन्य जिलों की तुलना में औसतन 20 घंटे तक ही बिजली मिल रही है। भारत जोड़ो का दूसरा चरण तीन नवंबर से शुरू। प्रदेश कांग्रेस की ओर से भारत जोड़ो यात्रा के दूसरे चरण की शुरुआत तीन नवंबर से पलामू प्रमंडल में होगी। तीन नवंबर को लातेहार, चार नवंबर को पलामू, पाँच नवंबर को गढ़वा और छः को लोहरदगा में पदयात्रा का कार्यक्रम तय किया गया। इसमें प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष राजेश ठाकुर, भारत जोड़ो यात्रा के प्रदेश संयोजक सुबोध कांत सहाय, जिलों के प्रभारी व संयोजक शामिल होंगे। बता दें, विधायकों को भी इस यात्रा में शामिल होने का निर्देश दिया गया। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने बताया है कि राज्य में भारत जोड़ो यात्रा की शुरुआत खूंटी जिला से हो चुकी है। सिमडेगा में नाबालिग की हत्या के विरोध में सड़क जाम। सिमडेगा शहरी क्षेत्र के महावीर चौक में भाजपाइयों ने नाबालिग के साथ दुष्कर्म के बाद हत्या का आरोप लगाते हुए रोड जाम किया है। इस वजह से एनएच एक पर दोनों ओर वाहनों की लंबी कतार लग गई। रोड जाम करते हुए पूर्व मंत्री बिमला प्रधान व अन्य भाजपा हेमंत सोरेन के खिलाफ नारेबाजी कर रहे थे। भाजपाई हेमंत सोरेन की दादागिरी नहीं चलेगी, आदमखोर हेमंत सोरेन मुर्दाबाद के नारे भी लगाए जा रहे थे। बताते चले कि बानो की होलिका कुमारी की मौत सदर अस्पताल में सोमवार की रात इलाज के दौरान हो गई थी। भाजपाइयों का कहना है कि होलिका कुमारी का एक्सीडेंट में मौत नहीं हुआ, पहले उसके साथ दुष्कर्म हुआ है। सरजू राय ने रघुबर पर साधा निशाना। विधायक सरजू राय ने कहा है कि छठ महापर्व पर सिद्धगोड़ा सूर्य मंदिर से लाखों की कमाई का धंधा रोकने के कारण हमारे कार्यकर्ताओं पर हमला किया गया। श्री राय ने कहा है कि लाखों की कमाई हर साल यहां से की जा रही थी। सोमवार को पत्रकारों से बातचीत में उन्होंने कहा है कि दो साल में यानी 2020 से अब तक कोरोना काल बीता है, इसमें कम शादियां हुई हैं।
इन दो साल में अकेले सोन मंडप से ही छप्पन लाख रुपए का सरकारी राजस्व आया है। यह राशि पहले निजी लोगों के हाथों में जाता था। मंदिर में सारे काम टाउन हॉल, यात्री निवास, सोन मंडप, चिल्ड्रेन पार्क से लेकर हर चीज़ें सरकार के फंड से बने हैं। टाउन हॉल से लेकर सोन मंडप तक में पैसे की वसूली होती थी। पार्क जाने वाले से दस रुपये प्रति व्यक्ति के हिसाब से पैसे की वसूली की जाती थी। एनपीएस अच्छी तो हेमंत सरकार ने क्यों लागू की पुरानी पेंशन? Jharkhand के हेमंत सोरेन सरकार ने पुरानी पेंशन योजना को बहाल कर दिया है। इसके लिए आवेदन भी आने लगे हैं। दावा किया जा रहा है कि पुरानी पेंशन योजना कर्मचारियों के हित में थी, नई पेंशन योजना से उन्हें नुकसान हो रहा था। बता दें, सबसे पहले कांग्रेस शासित प्रदेश राजस्थान ने पुरानी पेंशन योजना को बहाल किया, बाद में Jharkhand सरकार ने भी ऐसा ही किया। आखिर नई पेंशन योजना और पुरानी पेंशन योजना में क्या अंतर है, क्यों Jharkhand सरकार ने यह फैसला लिया है, इस बारे में Jharkhand के वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव कहते हैं कि अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार की ओर से लाई गई नई पेंशन योजना बहुत अच्छी थी, उसमें कोई बुराई नहीं थी। राजनीतिक कारणों से Jharkhand में पुरानी पेंशन योजना को लागू करना पड़ा। पंद्रह वर्ष के बाद इसका असर देखने को मिलेगा। राज्य सरकार पर वित्तीय बोझ बढ़ेगा। श्री उरांव कहते हैं कि केरल में बजट का नब्बे फीसदी पैसा सिर्फ वेतन और पेंशन पर खर्च हो जाता है। देवघर के छात्रों, किसानों, बीमारों को मिलेगी बस किराया में रियायत। Jharkhand मुख्यमंत्री ग्राम गाड़ी योजना 2022 के तहत अब देवघर जिले के विभिन्न प्रखंडों के छोटे छोटे गांवों में रहकर पढ़ाई करने वाले छात्र छात्राएं, खेतीबाड़ी करने वाले किसान एवं बीमार लोग इस योजना के तहत लाभान्वित होंगे। बता दें, नई योजना के तहत विभिन्न गांव तक वाहनों के परिचालन से छात्र छात्राओं के साथ साथ किसानों, बीमार लोगों एवं रोजगार के लिए प्रखंड, अनुमंडल एवं जिला मुख्यालय आवागमन काफ़ी आसान हो जाएगा। परिवहन व्यवस्था सुगम होने से न सिर्फ उनका उत्थान होगा बल्कि गांव का विकास भी तेज गति से होगा। पाकुड़ में रिश्वत मांगे जाने के बाद Sarkar aapke dwar कार्यक्रम में हंगामा। राज्य के अंतिम व्यक्ति तक योजनाओं का लाभ पहुंचे, इसे लेकर आपकी योजना आपके सरकार आपके द्वार कार्यक्रम का आयोजन पूरे राज्य में जगह जगह किया जा रहा है। मंगलवार को पाकुड़, धर्मखा पाड़ा और सीलमपुर पंचायत में आपकी योजना आपके सरकार आपके द्वार कार्यक्रम का आयोजन किया गया था, लेकिन पंचायत और प्रखंड के अधिकारियों की रवैया की वजह से यह कार्यक्रम हो हंगामे में तब्दील हो गया। कार्यक्रम में हिस्सा लेने पहुंचे पंचायत ग्रामीणों ने जमकर बवाल काटा। ग्रामीणों का आरोप है कि धर्मखा पाड़ा में पाकुड़ अपर समाहर्ता मंजू रानी, बीडीओ उमेश मंडल मौजूद थे। गांव देहात से कई ऐसी महिलाएं कार्यक्रम में पहुंची थी जिन्हें विधवा पेंशन के लिए आवेदन करना था। कार्यक्रम स्थल में मिले आवेदन में पंचायत सचिव को सत्यापन करना होता है। जब उक्त महिलाएं पंचायत सचिव शंकर लाल साहा के समीप पहुंची तथा आवेदन में हस्ताक्षर करने को कहा, उन्होंने प्रत्येक आवेदन में हस्ताक्षर के एवज में एक एक हजार रुपये की मांग कर डाली।
नेतरहाट विद्यालय में नामांकन प्रक्रिया शुरू। नेतरहाट आवासीय विद्यालय में एडमिशन की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। एडमिशन प्रवेश परीक्षा के आधार पर होगा। अंतिम रूप से कुल सौ छात्रों का चयन किया जाएगा। चयन से पूर्व सभी विद्यार्थियों की मेडिकल जांच के साथ ही दस्तावेजों की जांच होगी। चयनित छात्र सीबीएसई बोर्ड से संबद्धता प्राप्त नेतरहाट विद्यालय में बारहवीं तक निःशुल्क पढ़ाई कर सकेंगे। बता दें, इस परीक्षा में शामिल होने के लिए छात्र की उम्र 10 से 12 साल के बीच होनी चाहिए। साथ ही वे पाँचवीं पास हो। आवेदन ऑनलाइन व ऑफलाइन दोनों ही मोड में जमा करने होंगे। इच्छुक उम्मीदवार ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। नेतरहाट विद्यालय में एडमिशन के लिए उनतीस जनवरी को प्रवेश परीक्षा होगी। परीक्षा के लिए कोल्हान के तीनों सिंहभूम, सरायकेला खरसावां, पश्चिमी सिंहभूम में परीक्षा केंद्र होगा। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिए। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.